तो हेलो, आज हम लोग देखेंगे blood clotting mechanism. तो blood clotting mechanism में बेसिकली आज हम लोग इसका दो पार्ट में मैं इसको डिवाइड करके बनाऊंगा। पहले में तो मैं blood clotting mechanism होती क्या एक्चुअली में, उसका उसमें कौन कौन से फैक्टर होते हैं वो मैं बता दूंगा आपको। उसके बाद सेकेंड लेक्चर में इसका पूरा mechanism हम लोग देखेंगे। तो सबसे पहले blood clotting mechanism actually में होता क्यों है ये। तो blood clotting mechanism अगर होएगा ही नहीं तो अगर आपको कोई भी इंजरी होगी तो आपका जो ब्लड होगा वो लॉस हो जाएगा, ब्लड पूरा ब्लड क्या होगा, लॉस हो जाएगा। तो वो पूरा ब्लड लॉस ना हो उसके लिए होती है blood clotting mechanism कि जो है जब ब्लड आपका इंजरी हुआ, जब ब्लड लॉस हो रहा है तो वहाँ पे ब्लड क्लोट हो रहा हो जाता है। वो क्लोट क्यों हो जाता है, क्योंकि बहुत सारे क्लोटिंग फैक्टर होते हैं। एक intrinsic clotting factor होता है, एक एक्सट्रिंसिक में। intrinsic में तब होता है जब आपके आ, आपका ब्लड वेसल जब डैमेज हो जाता है, उसमें कंस्टिट्यूएंस चेंज आ जाता है ब्लड में। और जो एक्सट्रिंसिक होता है जब टिश्यू डैमेज होने लगता है तो वहाँ पे extrinsic factor निकलता है। तो blood clotting mechanism इसी के लिए होता है ताकि जो ब्लड है वो क्लोट हो सके, कि ब्लड लॉस ना हो, इसी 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 के लिए होता है blood clotting mechanism. तो इसमें हम लोग दो पढ़ते हैं, एक होता है intrinsic, intrinsic, एक intrinsic होता है और एक एक्सट्रिंसिक होता है। एक होता है एक्सट्रिंसिक। तो दो होता है, एक होता है एक्सट्रिंसिक, एक intrinsic और एक एक्सट्रिंसिक। तो intrinsic मतलब क्या होता है, intrinsic में क्या होता है कि दोनों में वास्कुलर, वास्कुलर इंजरी होती है, वैस्कुलर इंजरी होती है दोनों में, वैस्कुलर इंजरी, वैस्कुलर इंजरी दोनों में होती है, ये दोनों में होती है वैस्कुलर इंजरी। पर intrinsic में क्या होता है, intrinsic में कि जब ब्लड वेसल में इंजरी होती है तो वहाँ पे जो ब्लड के कंस्टिट्यूएंस रहता है वो चेंज होने लगता है, वो क्या होता है, चेंज हो जाता है। और यहाँ पे अगर मतलब होता क्या है, होता क्या है बेसिकली कि वेसल्स में इंजरी हुई, वो इंजरी हुई तो वहाँ से ब्लड लॉस होना चालू हो जाएगा। तो जब ब्लड का कंस्टिट्यूएंस चेंज होता है तो वहाँ पे आते हैं intrinsic factor. और जो ब्लड के बगल में टिश्यू है, सपोज जो ब्लड वेसल के बगल में टिश्यू है, सपोज ये अपना है ब्लड वेसल, सपोज ये अपना ब्लड वेसल है, सपोज ये ब्लड वेसल है, तो इसके बगल में कैसे होती है, टिश्यू होती है। तो अगर ये ब्लड वेसल पे इंजरी हुई तो ये टिश्यू पे भी इफेक्ट डालेगी, तो इससे टिश्यू भी डैमेज हो जाते हैं। तो जो ये ब्लड वेसल पे इंजरी हुई उसके लिए क्या होता है, intrinsic factor होता है, intrinsic factor. और जो ये टिश्यू डैमेज हुआ ना, टिश्यू डैमेज, तो बेसिकली अगर वेसल्स में इंजरी होगी तो ये टिश्यू भी वहाँ पे अगल बगल में होंगे तो वो भी डैमेज होंगे, उसके लिए होता है extrinsic factor. तो एक्सट्रिंसिक वहाँ से अगर टिश्यू डैमेज होगा तो उसमें जो फैक्टर प्ले करेगा वो extrinsic factor रहेगा, वो extrinsic factor आएगा। और जो वेसल पे इंजरी होने से ब्लड का कंस्टिट्यूएंस चेंज हो जाएगा तो उसके लिए आएगा अपना intrinsic factor.
तो इंट्रेंसिक में टोटल मिला के मैं आपको बताता हूँ, इसमें इसमें एक्सट्रिंसिक में कौन कौन सा फैक्टर होता है। एक एक होता है फैक्टर नंबर थ्री, एक होता है फैक्टर नंबर सेवन। तो फैक्टर नंबर थ्री इधर पे फैक्टर नंबर सेवन को एक्टिवेट करता है। एक्टिवेट इन द सेंस कि सेवन अभी अभी क्या होता है, जब ये इंजरी नहीं होती हुई होती है, जब इंजरी नहीं हुई होती है तो जो क्लोटिंग फैक्टर होते हैं वो इनएक्टिव फॉर्म में होते हैं। अरे भाई जब आपको कोई काम करना है तभी आप एक्टिव होंगे ना, अगर आपको काम नहीं करना है तो आप इनएक्टिव फॉर्म में होंगे। सपोज आपका एग्जाम आ जाएगा तो एग्जाम के बाद आप कैसा एक्टिव होकर पढ़ने लगते हैं, वैसा ये भी है कि यहाँ पे जब इंजरी हुई, जब ज़रूरत पड़ेगी तभी ये एक्टिव होगा। तो ये फैक्टर कभी तभी एक्टिव होते हैं जब इंजरी होती है। तो और बिफोर इंजरी मतलब जब ब्लड लॉस ही नहीं हो रहा है तो अपने इनएक्टिव फॉर्म में होते हैं। जैसे इंजरी हुई ये फैक्टर क्या होते हैं, एक्टिवेट हो जाते हैं। वैसे ही वैसे ही intrinsic factor भी में, में होते हैं। बारहवां फैक्टर होता है, फैक्टर नंबर बारह, फैक्टर नंबर ग्यारह, फैक्टर नंबर नौ। एक्चुअली फैक्टर नंबर दस होता है पर वो दोनों के लिए कॉमन होता है। जो फैक्टर नंबर दस होता है वो दोनों के लिए कॉमन होता है। तो फैक्टर नंबर नौ, उसके बाद आता है अपना फैक्टर नंबर एट, उसके बाद अपना आता है फैक्टर नंबर एट इसमें हो गया। अब फैक्टर नंबर सेवन इधर था, इधर फैक्टर नंबर फाइव आता है। फाइव के बाद आता है फैक्टर नंबर फैक्टर नंबर अपना टू टू फैक्टर नंबर वन आता है, फैक्टर नंबर वन और फैक्टर नंबर आता है इसमें थर्टीन। तो तो ये टोटल ये टोटल अपने क्या हो गए, ये टोटल फैक्टर हो गए। उसके बाद एक एक होता है फैक्टर नंबर फोर, एक फैक्टर नंबर फोर जो कि दोनों में कॉमन होता है। फैक्टर नंबर फोर किसके लिए होता है? फैक्टर नंबर फोर क्या है आपका, calcium plus two, calcium plus two आपका क्या है, फैक्टर नंबर फोर। तो ये दोनों में होता है, तो ये दोनों में होता है। तो इसमें क्या होता है कि जो बारहवां फैक्टर हो ग्यारहवां के एक्टिवेट करेगा, इलेवंथ वाला नाइन को एक्टिवेट करता है। वैसे ही एट्थ वाला तो अपने आप एक्टिव हो जाता है। उसके बाद फिफ्थ फिफ्थ एक्टिव होता है, टू एक्टिव होता है। उसके बाद तीसरा वाला किसको एक्टिव करता है, सेवन्थ को एक्टिव करता है। तो उसके बाद ये जो टेंथ को एक्टिव करता है वो सेवन्थ वाला एक्टिव करता है सेवन को, और एक नाइन्थ वाला टेंथ को एक्टिव करता है। और उसमें एट्थ वाला जो है को फैक्टर को फैक्टर जैसा होता है। इसको हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे, इसको हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे। तो अभी बस आपको ध्यान रखना है कि जो इसमें फैक्टर आते हैं इंट्रेंसिक में होते हैं बारहवां, ग्यारहवां, नौवां, आठवां, पाँचवां, दूसरा, पहला और थर्टीन्थ, और इसमें तीसरा और सातवां, और जो फोर्थ वाला है और टेंथ वाला है दोनों में कॉमन एक्चुअली में, ये फोर्थ वाला ये दोनों में कॉमन है। तो ये हो गया अपना intrinsic factor और ये हो गया अपना extrinsic factor. तो होप मतलब आपको ये समझ में आया होगा कि इसका बेसिक बेसिक जो इसका मोटा मोटा वो था आपको मिल गया कि intrinsic factor में क्या क्या होने वाला है, extrinsic factor में क्या होगा। तो एक बार फिर से बता देता हूँ blood clotting mechanism क्या होता है। ये अगेंस्ट द ब्लड लॉस काम करता है, इसको हम लोग बोलते हैं अगेंस्ट द ब्लड लॉस. जब ब्लड लॉस होता है तो उसके अगेंस्ट ये काम करता है, ब्लड को रोकता है और क्लोट बना देता है, क्लोट क्लोट बना देता है। उसके बाद इसमें दो होता है इंट्रिंसिक और एक्सट्रिंसिक। तो intrinsic में क्या होता है, दोनों में वस्कुलर इंजरी होगी, पर इसमें जो intrinsic में होता है ब्लड का कॉन्स्टिट्यूशन चेंज हो जाता है। और जो extrinsic रहता है उसमें जो वेसल्स में इंजरी हुई उसके बगल में जो बाहर टिश्यू है वो टिश्यू पे क्या होता है, वो टिश्यू जब डैमेज होना चालू हो जाते हैं तो वो बोलता है कि अभी टिश्यू से फैक्टर निकालो, तो वहाँ से थर्ड और सेवन फैक्टर निकलते हैं blood clotting factor. तो ये हो गया। अभी हम लोग इसको extrinsic कैसे याद रख सकते हैं, क्योंकि ये वेसल्स टिश्यू जो होते हैं वेसल्स के बाहर होते हैं, तो आप ऐसे याद रख सकते हो टिश्यू वेसल्स के बाहर होता है, इसीलिए हम लोग इसको extrinsic बोलते हैं, तो आप ऐसे याद रख सकते हो। उसके बाद बारहवां फैक्टर इसमें होता है intrinsic में, ग्यारहवां होता है, नौवां होता है, आठवां होता है, पाँचवा, दूसरा, पहला और थर्टींथ। इसमें होता है फैक्टर नंबर थ्री और फैक्टर नंबर सेवन। और फोर्थ वाला जो होता है वो फोर्थ वाला होता है कैल्शियम। तो ये दोनों में कॉमन रहता है, कॉमन रहता है। तो अभी आपको ये मोटा मोटा समझ में आ गया। अभी हम लोग नेक्स्ट में देखेंगे कि इसका पूरा mechanism कैसा होता है, ये कैसा काम करता है, मतलब कि कैसे बारहवां से ग्यारहवें में कन्वर्ट होता है, ग्यारहवां नौवें में कैसे कन्वर्ट होता है, उसमें कौन से को फैक्टर होते हैं, और उसके बाद प्रोथ्रोम्बिन, थ्रो थ्रोम्बिन, फाइब्रिनोजन, फाइब्रिन, उसके बाद क्लोट बनना। तो ये सब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे।